हेलो दोस्तों, स्वागत है Polytechnic Studies पे। मैं हूं RK Singh एंड हम लोग कंटिन्यू कर रहे थे fundamental of electrical and electronics engineering बोले तो FEEE। तो दोस्तों लास्ट क्लास में हम लोगों ने एफईटी के बारे में डिस्कस किया था। एफईटी बोले तो क्या, field effect transistor. I hope आप सभी लोगों ने प्रीवियस लेक्चर देख लिए होंगे एंड अब तक जितने भी क्लासेस हो चुके हैं इस सब्जेक्ट से, सभी के सभी क्लासेस को आप लोगों ने देख लिए होंगे। अगर नहीं देखे हैं तो फिर डेफिनेटली देख लीजिएगा। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगा FEEE playlist का लिंक। उस लिंक पे क्लिक करते ही डायरेक्ट चले जाएंगे प्लेलिस्ट में। प्लेलिस्ट में आपको सारे लेक्चर्स जो है मिल जाएगा, तो वहाँ से आप सारे लेक्चर्स को बारीकी से देखिएगा। अगर आप लोग अपना कंसेप्ट को समझना चाहते हैं तो फिर आपको देखना ही होगा बारीकी से, बिना स्किप किए। ओके, तो आप लोग वहाँ से देख लीजिएगा। बाकी चलते हैं हम लोग आज के टॉपिक पे। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं सिग्नल्स के बारे में। आप लोगों को ऑलरेडी पता चल गया है कि हम लोग आज बात करेंगे सिग्नल्स पे, overview of signals. ठीक है, ये जो टॉपिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है एंड बहुत ही लेंदी टॉपिक है। बहुत ही सारे कंसेप्ट जो है यहाँ पे है, बहुत सारे कंसेप्ट है। ओके, लेकिन खुशी की बात यह है कि हमें उतना पढ़ना नहीं है, सिर्फ हमें टाइप्स पढ़ना है, सिर्फ और सिर्फ टाइप्स पढ़ना है कि कितने टाइप्स के सिग्नल्स होते हैं। बस छोटी-छोटी बातें जो है हमें जान लेना है, हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग यही काफ़ी है। ओके, बाकी जो भी इलेक्ट्रॉनिक्स के बच्चे हैं, जो भी आपका इलेक्ट्रिकल या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स हैं, उनको तो ये टॉपिक जो है बाद में बहुत सताएगा। अगर नहीं समझ में आएगा तो फिर बहुत सताएगा। ओके, चलो, तो सबसे पहला सवाल हमारा ये है कि ये सिग्नल्स होता क्या है, what is the signal. And practical में सिग्नल का बहुत सारे एप्लीकेशन आप लोग देख सकते हैं। सिग्नल, सिग्नल क्या होता है आपका, हम लोग इसको कह सकते हैं सिग्नल उसको हम लोग कहते हैं जो कि डेटा को कैरी करता है, इंफॉर्मेशन को एक जगह से दूसरी जगह पे ले जाता है। सिग्नल बोले तो इशारा भी हम लोगों के लिए वो तो इशारा है कि मैंने यहाँ से बाय कर दिया, बस मतलब चले जाओ तुम, मैंने इन्फॉर्मेशन आपको दे दिया कि चले जाओ। ठीक है, वैसे ही लाइट के माध्यम से सिग्नल दिया जाता है, जैसे कि ट्रैफिक लाइट होता है, वहाँ पे ग्रीन लाइट जल गया, रेड लाइट जल गया, तो इसका मतलब इन्फॉर्मेशन होता है। ग्रीन लाइट जलने का मतलब चलो पास होते जाओ। ठीक है, तो एक इन्फॉर्मेशन सबको दे दिया, जो भी ग्रीन लाइट को देख रहा है दे दिया उसको। तो वैसे ही यहाँ पे हम लोग इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग पे सिग्नल बोले तो क्या समझते हैं? सिग्नल बोले तो हम लोग यहाँ पे समझेंगे क्या, इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिक वोल्टेज या फिर electromagnetic field. Okay, electric current या फिर इलेक्ट्रिक वोल्टेज या फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड, जो कि डेटा को एक जगह से दूसरी जगह पे कैरी करके ले जाता है या फिर इंफॉर्मेशन को एक जगह से दूसरी जगह पे ले जाता है, उसी को हम लोग इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के भाषा में सिग्नल कहते हैं। ओके, चलो तो बात समझ में आ गया होगा आप सभी लोगों को। A signal, a signal, a signal is an electric, is an electric, electric current, ठीक है, electric current, electric voltage, electric voltage और electromagnetic field, electromagnetic field used to convey, या फिर कैरी भी आप लोग लिख सकते हैं, कन्वे डेटा। डेटा के जगह पे इंफॉर्मेशन लिखेंगे तो भी होगा। Datas from one place, from one place, one place to another place, to another place. बस ये हो गया सिंपल सा डेफिनेशन सिग्नल्स का, इलेक्ट्रिक सिग्नल का। A signal is an electric current, electric voltage और electromagnetic field use to convey datas. अब डेटास अगर बहुत सारे इंफॉर्मेशन हो तो डेटाज, एक ही इंफॉर्मेशन तो सिर्फ data from one place to another place. यही डेफिनेशन आपको किताब में भी मिल जाएगा। ओके, थोड़ा सा आपका डिफ़िकल्ट लैंग्वेज में मिल जाएगा आपको, बट जस्ट मैंने यहाँ पे बहुत सी, बहुत सी सिंपल जो है डेफिनेशन आप लोगों को लिखाए हैं, क्योंकि हम लोग सिंपल लैंग्वेज में कंसेप्ट्स को जो है समझेंगे। ओके, तो ये हो गया हमारा सिग्नल्स। अभी बात करते हैं हम लोग टाइप्स पे कि सिग्नल्स के कितने टाइप्स होते हैं। Types of signals, types of signals, सिर्फ हल्की सी बातें करेंगे हम लोग टाइप्स के। तो यहाँ पे अगर हम लोग फर्स्ट क्लासिफिकेशन करते हैं, classification based on continuity, continuity of amplitude, uh, amplitude values. Okay, तो यहाँ पे हमें दो टाइप मिल जाएगा। First type is analogue signal, analogue signal. दूसरा टाइप क्या मिलेगा हमें, digital signal. तो digital, D I G I T A L, signal, digital signal हो गया, ठीक है। तो analogue signal and digital signal. देखो आप लोग एम्पलीट्यूड के बारे में जानते हैं, एम्पलीट्यूड क्या होता है, मैंने आप लोगों को फिजिक्स में पढ़ाया था वेव मोशन चैप्टर में, ठीक है। तो एम्पलीट्यूड क्या होता है, देखो एक आइडियली वेव, इसको अगर हम लोग एक आइडियल मान लेते हैं तो देखो ये जो आपका लाइन दिख रहा है, इस लाइन के ऊपर जितना मैक्सिमम जाएगा दिस इज एम्पलीट्यूड, एंड ये नीचे, नीचे जो जाएगा वही है एम्पलीट्यूड। मतलब इस लाइन के दो पार कितना जा रहा है maximum, this is the amplitude. Okay, ठीक है, तो ये हो गया हमारा एम्पलीट्यूड। तो इसी एम्पलीट्यूड के कंटिन्यूटी के ऊपर बेस करके इसके जो वैल्यूज़ है उसको देखते हुए हम लोगों ने दो तरह से क्लासीफाई किया, एक तो एनालॉग सिग्नल, दूसरा डिजिटल सिग्नल। अब एनालॉग सिग्नल हम लोग किसे कहते हैं? अगर इसका, अगर किसी भी सिग्नल का, अगर किसी भी सिग्नल का जो एम्पलीट्यूड का वैल्यू है वो आपका कंस्टेंटली चेंज हो रहा है, कंस्टेंटली मिनिमम टू मैक्सिमम ऐसे चेंज हो रहा है। जैसे कि इस केस में देखो इधर मैक्सिमम एंड यहाँ पे मिनिमम, तो ये आपका मैक्सिमम मिनिमम जो है कंटिन्यूली चलता रहेगा। ओके, लगातार ऐसा ही चलता रहेगा, एक बार मैक्सिमम फिर दूसरे पल में मिनिमम, फिर अगले पल में जो है मैक्सिमम, फिर अगले पल में ये आपका मिनिमम हो रहा है, मतलब कंस्टेंटली ये चल रहा है। तो इसको हम लोग कहते हैं क्या, analogue signals. And digital signal के लिए क्या होता है, डिजिटल सिग्नल के लिए इस एम्पलीट्यूड का जो वैल्यू होता है वो स्पेसिफिक होता है, उसका वैल्यू आपका फिक्स रहता है। Okay, this is our digital signal. तो दो बातें हम लोग इन दोनों के बारे में लिख लेते हैं, देन आगे और बढ़ेंगे हम लोग टाइप्स में। ठीक है, तो पहले हम लोग बात कर लेते हैं एनालॉग सिग्नल के बारे में। एनालॉग सिग्नल के बारे में एक बात या फिर दो बात जो है हम लोग लिख लेते हैं। ये सारी चीज़ें आपको छोटी-छोटी रूप में जो है याद रखना है सारी चीज़ें। एनालॉग सिग्नल, एनालॉग सिग्नल किसे कहेंगे? Analog signal have constantly changing values. Analog signals have constantly, constantly changing values of amplitude, changing values of amplitude which range minimum to maximum, minimum to maximum of the signal, ठीक है, ऑफ द सिग्नल। चलो ये हमारा हो गया एनालॉग सिग्नल। एंड दूसरी बात जो लिखेंगे डिजिटल सिग्नल के बारे में, बस सिंपल सी बातें हम लोग लिखेंगे, ज़्यादा नहीं जाएंगे। ओके, डिजिटल सिग्नल, तो digital signals have specific values for amplitude. Digital signals have, digital signals have specific values for amplitude. Okay, बस analog signal and digital signal, analog signal and digital signal. Okay, चलो और भी टाइप्स देख लेते हैं हम लोग। ये तो हम लोगों ने किसके ऊपर बेस करके किया है, एम्पलीट्यूड के वैल्यूज़ के कंटिन्यूटी के ऊपर बेस करके हम लोगों ने क्लासीफाई किए थे। तो हमें दो टाइप मिल गया, analog signal and digital signal. And अभी हम लोग और भी टाइप्स देखेंगे, ठीक है, और भी टाइप्स देखेंगे। तो जितने सारे टाइप्स आपके सिलेबस में हैं उन सभी को डिस्कस करेंगे एक एक करके, ठीक है। चलो पहले तो हम लोग एक एक टाइप्स को लिख लेते हैं, टाइप्स को लिख लेते हैं एंड उसके बाद हम लोग देखेंगे types of signals. Types of signals first हम लोग बात करेंगे आपका continuous time and discrete time signal. Continuous time and discrete time signal, ठीक है, continuous and discrete time signal. Then उसके बाद deterministic and non deterministic signals. Okay, तीसरा देखेंगे हम लोग even and odd signal, even and odd signals, ठीक है। चौथा देखेंगे हम लोग periodic and non periodic signal. Okay, पांचवा देखो energy and power signal, real and imaginary signal. तो वो सारी चीज़ें हम लोग नहीं जाएंगे, उतना दिन नहीं जाएंगे, ठीक है। तो ये सिर्फ चारों टाइप को जो है हम लोग देख लेते हैं बस, हमें उतना ज़्यादा डीप में नहीं जाना है, बस जितना इम्पोर्टेंट है उसको ही हम लोग सीख लेते हैं। चलो, तो पहला टाइप क्या है, continuous time and discrete time signal.
तो अब ये कंटिन्यूअस टाइम सिग्नल किसे कहते हैं दोस्तों? कंटिन्यूअस टाइम सिग्नल वो सिग्नल होता है जिसके हम लोग सारे इंटरवल ऑफ टाइम या फिर सभी इंस्टेंट ऑफ टाइम पे इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, आपका डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। इसके जो प्रॉपर्टीज है, जो कैरेक्टरिस्टिक है, उसको हम लोग डिटरमाइन कर सकते हैं, डिफाइन कर सकते हैं। वही हमारा क्या है, continuous time signal, continuous time signal. And discrete time signal क्या मतलब है कि इंडिविजुअल कोई एक पॉइंट को हमें देखना है, ठीक है, इंडिविजुअल कोई एक पॉइंट को देखना है एंड उसके हम लोग डिफाइन कर सकते हैं। सभी टाइम्स पे हम लोग डिफाइन नहीं कर सकते उसको, ठीक है। जैसे कि जस्ट फॉर, देखो यहाँ पे ये हमारा एक सिग्नल, सिग्नल मैंने यहाँ पे दे रहा हूँ सिग्नल, ओके, जस्ट मेरा ये सिग्नल है, एक सिग्नल ये हो गया, ठीक है। तो देखो अब ये तो टाइम का ग्राफ है, इधर हम लोग अभी आपका करंट भी ले सकते हैं, करंट ले सकते हैं, वोल्टेज ले सकते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड ले सकते हैं, ओके, हम लोग ले सकते हैं, क्योंकि ये सिग्नल, सिग्नल का ये आपका, ये सिग्नल का रो है एंड ये आपका टाइम दिखा रहा है, ये सिग्नल को दिखा रहा है, ये टाइम को दिखा रहा है। तो सभी इंटरवल ऑफ टाइम, यहाँ पे सभी इंटरवल ऑफ टाइम, ठीक है, या फिर कोई भी इंस्टेंट ऑफ टाइम पे जितने सारे टाइम के पॉइंट आप लोग देख सकते हैं, सभी टाइम्स पे हम लोग क्या कर सकते हैं कि हम लोग सिग्नल को डिफाइन कर सकते हैं। देखो मैं अगर बात करूँ कि ये इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे कितना वोल्टेज है सिग्नल का, दैट इज़ our, ये सिग्नल हो गया, इस लाइन पे ये हुआ वोल्टेज। अगर दूसरे पॉइंट पे चले जाते हैं तो दिस इज़ पॉइंट, एंड यहाँ पे भी हम इसको डिटरमाइन कर सकते हैं। इस पॉइंट की बात करते हैं तो ये नीचे इधर हम लोग इसको डिटरमाइन कर सकते हैं। मतलब सभी पॉइंट ऑफ टाइम पे हम लोग जो है सिग्नल को डिफाइन कर सकते हैं। जो ये इस रो में होगा, ठीक है, जो इस एक्सिस में होगा, उसको हम लोग बता सकते हैं कि इतने टाइम पे इतना है, इतना टाइम पे इतना है। तो इस तरह के सिग्नल को हम लोग कहते हैं continuous time signal. And discrete time signal क्या है कि हम लोग इस तरह से बता नहीं सकते उसको। डिस्क्रीट टाइम सिग्नल में हम लोग इसको इस तरह से बता नहीं सकते, सिर्फ कुछ ही, कुछ ही डिस्क्रीट टाइम पे, डिस्क्रीट बोले तो स्पेसिफिक या फिर पार्टिकुलर, ठीक है, इंडिविजुअल भी आप लोग कह सकते हैं। देखो डिस्क्रीट टाइम सिग्नल पे हम लोग क्या कर सकते हैं, कुछ ऐसे हमारा ऐसे बनेगा, चलो ये हो गया हमारा ऐसे, एक मैं ड्रॉ करता हूँ अभी, ये जस्ट सपोज हमारा वेव है, ठीक है, वो कंटिन्यूअस में ऐसे जा रहा था, लेकिन इसमें क्या है, ये जो पॉइंट्स है सिर्फ इस पॉइंट पे ही हम लोग इस सिग्नल को डिफाइन कर सकते हैं। इसके बीच अगर होता है तो फिर उसको डिफाइन नहीं कर पाएंगे। सिर्फ कुछ ही पॉइंट पे, इंडिविजुअल पॉइंट्स पे हम लोग सिग्नल्स को डिफाइन कर सकते हैं कि इसका वोल्टेज क्या रहेगा, इसका करंट क्या है। तो इसको हम लोग कहते हैं डिस्क्रीट टाइम सिग्नल। बात समझ में आया? कंटिन्यूअस में क्या है? कंटिन्यूअस में हम लोग सिग्नल का जो आपका वोल्टेज है या फिर करंट है या फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड है, वो किसी भी टाइम पे, किसी भी इंटरवल ऑफ टाइम पे, किसी भी इंस्टेंट ऑफ टाइम पे हम लोग उसको डिटरमाइन कर सकते हैं। लेकिन डिस्क्रीट टाइप सिग्नल में सिर्फ कुछ स्पेसिफिक टाइम पॉइंट है जहाँ पे हम लोग डिटरमाइन कर पाएंगे। ओके, चलो तो अभी एक एक बातें लिख लेता हूँ मैं यहाँ पे, अदरवाइज आप लोग भूल जाएंगे फिर। एंड अगर पूछा भी जाता है आपको एक एक टाइप, that is आपको इस तरह से पूछा जाएगा एक मार्क के लिए या फिर दो मार्क के लिए, बाई चांस दो मार्क के लिए पूछा जाएगा, दो मार्क के लिए पूछा जाएगा तो फिर उस बात को लिख के डायग्राम ड्रॉ कर दीजिएगा, बस काम खत्म, ठीक है ना। चलो तो कंटिन्यूअस में हम लोग लिख सकते हैं a signal is said to be continuous, a signal is, is said to be, said to be continuous, continuous, continuous when it is defined for, when, when it is defined for all instant, all, all instant, all instant of time, all instant पे आप लोग all interval of time भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा कंटिन्यूअस। एंड अगर बात करें डिस्क्रीट पे, a signal is said to be discrete when, when, when it is defined at only discrete, when it is defined only at discrete, discrete instant of time, instant of time, ठीक है। That is our definitions for continuous time and discrete time signal. Okay, इस दोनों बात को लिख लीजिए फटाफट से। आगे बढ़ते हैं हम लोग दूसरी टाइम, दूसरी टाइप पे, that is deterministic and non deterministic, deterministic and non deterministic signal पे। अब डिटर्मिनिस्टिक का अर्थ क्या है?
जिसको डिटरमाइन करा जा सकता है, एंड नॉन डिटर्मिनिस्टिक क्या है, जिसको डिटरमाइन नहीं करा जा सकता, उसको हम लोग कहते हैं क्या, नॉन डिटर्मिनिस्टिक। नाम से ही पता चल रहा है कि क्या क्या होने वाला है आगे जाके, ठीक है, नाम से ही जो है हमें पता चल रहा है। अभी दूसरा type deterministic and non deterministic, ठीक है। ओके, डिटर्मिनिस्टिक क्या है? Any signal whose value can be determined, any signal, any signal whose values can be determined, determined at any instant of time, any time, any time are called deterministic signals, ठीक है, डिटर्मिनिस्टिक सिग्नल्स। ओके, जैसे कि देखो एग्जाम्पल, एग्जाम्पल, एग्जाम्पल अगर लेंगे हम लोग, एग्जाम्पल एक सिग्नल दिया गया है that is F T, okay, function of T is equal to बताया गया है five sine hundred T, five sine hundred T. तो टी के किसी भी वैल्यू पे आप लोग जो है इस सिग्नल का वैल्यू निकाल सकते हैं। टी के जगह पे आप कोई भी चीज़ लगा दीजिए, कोई भी वैल्यू जो दिया गया है टाइम का वैल्यू, उसको अगर यहाँ पे लगा देंगे तो कैलकुलेट करेंगे तो आपको मिल जाएगा। तो इस तरह के सिग्नल जो होता है इसको हम लोग इस तरह से एक्सप्रेस करते हैं फंक्शन ऑफ टाइम के रिस्पेक्ट में, ठीक है। ओके, इस तरह से हम लोग उसको लिखते हैं। ओके, एंड then उसके बाद जिस भी सिग्नल को हम लोग ऐसे मैथमेटिकली एक्सप्रेस कर सकते हैं, मैथमेटिकली लिख सकते हैं ऐसे साइन के आकार में, ओके, ठीक है, तो उसको हम लोग डिटर्मिनिस्टिक कह सकते हैं, क्योंकि मैथमेटिकली उसको हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं, कोई भी वैल्यू को निकाल सकते हैं। ये हो गया डिटर्मिनिस्टिक। एंड नॉन डिटर्मिनिस्टिक क्या है दोस्तों, जिसको हम लोग डिटरमाइन नहीं कर सकते हैं। Non deterministic, non deterministic signals are those whose values can not be determined, determined at, determined in advance. Okay, determined in advance. ठीक है, मतलब इसके जो सिग्नल है इसका कोई भी वैल्यू को हम लोग आगे नहीं बता सकते कि इसका वैल्यू ये रहेगा। जैसे कि देखो यहाँ पे एक सिग्नल मैं ले रहा हूँ, this is our deterministic signal. ठीक है, अब मैं यहाँ पे ये जानता हूँ कि मैक्सिमम कितना हो रहा है, मिनिमम कितना हो रहा है, तो मैं आगे बता सकता हूँ कि मैक्सिमम जाके यहाँ पे होगा मैक्सिमम। ठीक है, फिर इतने टाइम बाद ये मिनिमम हो जाएगा, तो ये मैं बता सकता हूँ। तो ये हो गया हमारा डिटर्मिनिस्टिक। इसको हम लोगों ने मैथमेटिकली, अ, आपका एक्सप्रेस किए हैं, इसको हम लोग कैलकुलेट करके जो है बता सकते हैं। लेकिन अगर आपको एक ऐसा सिग्नल दूँ, ठीक है, आपको ऐसा एक सिग्नल दे देता हूँ, मान लीजिए ऐसा ऐसा सिग्नल है, ठीक है, ऐसा सिग्नल है, कोई भी इसमें रेगुलरिटी नहीं है, कोई भी रेगुलरिटी जो है नहीं है, तो फिर आप लोग क्या मुझे बता पाएंगे कि इस टाइम पे, इस टाइम पे इसका वैल्यू क्या रहने वाला है? नहीं पाएंगे। लेकिन इसके आप कि-, किसी भी टाइम पे जो है बता सकते हैं, मैथमेटिकली कैलकुलेट करके आप लोग बता सकते हैं कि क्या वैल्यू रहने वाला है, हमारा एम्पलीट्यूड का क्या वैल्यू रहने वाला है। लेकिन for this signal you can't say, आप लोग बता नहीं पाएंगे कि इस पॉइंट में क्या वैल्यू रहने वाला है। तो this is our non deterministic and ये जो है ये हमारा डिटर्मिनिस्टिक है। बात समझ में आया? दोनों सिग्नल समझ में आ गया, दोनों सिग्नल। चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, इससे ज़्यादा हम लोग डीप में नहीं जाएंगे। अब हम लोग बात करेंगे इवन एंड ऑड सिग्नल। ठीक है, इसके आगे दो सिग्नल और हैं, periodic and non periodic. Okay, चलो अभी बात करते हैं हम लोग इवन एंड ऑड सिग्नल के बारे में। Even and odd signal. Okay, even signal क्या है? Any signal is said to be even if it shows symmetry around y axis. ठीक है, देखो any signal, any signal can be said even if it shows symmetry around y axis.
around Y axis, ठीक है। जैसे कि देखो यहाँ पे हमारा एक ऐसा है, this is Y axis and this is X axis. ऐसे हम लोग एक्स में हम लोग टाइम को जनरली लिखते हैं एंड इसमें हम लोग क्या लिखते हैं, करंट को या फिर वोल्टेज को, सिग्नल के लिए हम लोग वहाँ पे लिखते हैं वैसे। ओके, तो ये हमारा वाई एक्सिस हो गया। अभी देखो इस एक्सिस के दोनों साइड अगर सिमेट्री है या फिर इस एक्सिस के अगल बगल में अगर सिमेट्री है तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, उस सिग्नल को हम लोग कहेंगे क्या आपका इवन सिग्नल। जैसे कि मैं यहाँ पे एक सिग्नल ले रहा हूँ, ओके, हम लोग एक ट्रायंगुलर शेप का सिग्नल ले रहे हैं, this is our triangular signal, ठीक है। तो ये सिग्नल देखो, अब ये जो सिग्नल है इस सिग्नल के इस एक्सिस के दोनों साइड देखो कि आपको सिमेट्री देखने को मिल रहा है, सिमेट्री एक, एक, एक जैसा देखने को मिल रहा है, ठीक है। अगर ऐसा है दोनों तरफ, अगर आपको एक तरह के एक तरह दिख रहा है तो फिर ये आपका क्या है, इवन सिग्नल, ठीक है। अगर एक तरह नहीं दिखेगा तो फिर उसको हम लोग क्या कहेंगे, ऑड सिग्नल कहेंगे, ठीक है। उसको हम लोग क्या कहेंगे, ऑड सिग्नल कहेंगे, ओके, उसको हम लोग कहेंगे odd signal. And even signal को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, देखो यहाँ पे आपका क्या है, एफ टी, सॉरी यहाँ पे एफ टी ऐसे is equal to T square दिया गया है, ठीक है, is equal to T square दिया गया है। तो टी के अगर मैं at T is equal to minus one लेता हूँ एंड एक निकालता हूँ T is equal to plus one, मतलब यहाँ से ये अगर जीरो है इसको वन मान लेते हैं, this is one, ये प्लस होगा ये माइनस होगा, आप लोग तो जानते होगे ना ग्राफ, तो उधर प्लस होगा इधर माइनस होगा। तो देखो t is equal to minus one अगर हम लोग लेंगे तो क्या होगा, टी का स्क्वायर क्या होगा, मतलब माइनस वन का स्क्वायर क्या होगा, ये तो वन होगा ना। एंड इधर भी हम लोग टी के जगह पे वन का, टी के जगह पे वन लगाएंगे एंड टी का स्क्वायर क्या होगा, वन होगा। दोनों तरफ देखिए, दोनों तरफ आपका सिमेट्री है, ओके। तो ये है हमारा इवन सिग्नल, ये है हमारा इवन सिग्नल। जैसे कि यहाँ पे हम लोग ऐसा भी लिख सकते हैं, एक और example, F theta is equal to five cos theta, okay. तो यहाँ पे अगर if theta is equal to minus theta, theta के जगह पे अगर हम लोग माइनस थीटा लगाएंगे, ठीक है, माइनस थीटा लगाएंगे तो फिर भी हमारा जो वैल्यू आएगा वो पॉजिटिव में आएगा, सॉरी फिर भी जो वैल्यू आएगा वो हमारा फाइव कॉस थीटा ही आएगा, ठीक है। अगर हम लोग थीटा के जगह पे पॉजिटिव थीटा लगाएंगे तो फिर भी वो वैल्यू क्या आएगा, फाइव कॉस थीटा, मतलब एक ही जैसा वैल्यू आएगा। तो इस तरह के सिग्नल को हम लोग कहते हैं इवन सिग्नल, ओके। एंड दूसरी बात क्या है कि दूसरी बात क्या है, ऑड सिग्नल किसे कहेंगे, अगर ये सिमेट्री पेश नहीं करेगा, सिमेट्री नहीं दिखाएगा दोनों साइड पे, तो फिर इसको हम लोग ऑड सिग्नल कहेंगे।
Okay, any signals can be said even के जगह पे अभी लगाएंगे odd, odd if it, if, if it does, does not show, does not show symmetry around y axis. This is our क्या, this is our, this is our odd signal, ठीक है, ये हमारा ऑड सिग्नल होगा। देखो y के इधर उधर आपका क्या है, सिमेट्री नहीं है, तो that is और around, that is, that is odd signal. And इसको हम लोग इस तरह से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जैसे कि f theta, function of theta is equal to, uh, 5 sine theta ले रहे हैं, तो अगर इफ थीटा का वैल्यू हम लोग नेगेटिव लेंगे तो क्या हमारा रिजल्ट क्या आएगा, माइनस फाइव साइन थीटा, ठीक है। इफ थीटा का वैल्यू अगर हम लोग पॉजिटिव लेंगे तो क्या आएगा फिर फाइव साइन थीटा। तो इधर अलग आ रहा है, इधर अलग आ रहा है, दोनों वैल्यू जो है अलग अलग आ रहा है। तो इस तरह के सिग्नल को हम लोग कहते हैं क्या, ऑड सिग्नल्स, ठीक है। तो आप लोग फटाफट से ये बात लिख लीजिए एंड इसको आप लोग लिख सकते हैं, उसके साथ इस ग्राफ को भी ड्रॉ कर सकते हैं, जस्ट दिस थिंग्स, ओके। इससे ज़्यादा आपको नहीं जाना है। अभी लास्ट हम लोग बात कर लेते हैं किसके बारे में। देखो लास्ट हम लोग बात करेंगे periodic and non periodic signal के बारे में। What is the periodic signal and non periodic signal. Periodic and non periodic signal, अगर कोई सिग्नल, ठीक है, अगर कोई सिग्नल किसी एक इंटरवल ऑफ टाइम के बाद, किसी एक टाइम के बाद अपना जो, अ, पीरियड है, ठीक है, मतलब अपना जो उसका चलने का जो ढंग है उसको रिपीट कर रहा है, तो फिर इसको हम लोग क्या कहेंगे, पीरियोडिक सिग्नल। अगर नहीं करेगा, रिपीट नहीं करेगा, उसके बार बार एक ही जैसा नहीं बनेगा, तो फिर उसको हम लोग कहते हैं नॉन पीरियोडिक सिग्नल, ओके। जैसे कि देखो, अ पीरियोडिक सिग्नल इस, uh, a periodic signal अच्छा कैसा लिखना चाहता हूँ, a signal is said to be, इस तरह से लिखते हैं, ठीक है, तो बेहतर रहेगा। A signal is said to be periodic. A signal is said to be periodic if it repeats its nature, if it repeats its nature after, after a certain time period, after certain time period, ठीक है, किसी एक समय के बाद जो है ये आपका क्या कर रहा है, अपना जो नेचर है उसको फिर से रिपीट कर रहा है, दोहरा रहा है, उस चीज़ को हम लोग कहेंगे पीरियोडिक, ठीक है, पीरियोडिक। एंड नॉन पीरियोडिक की अगर बात करेंगे, a signal is said to be non-periodic periodic if it do not, if it do या फिर does not, does not repeat, अच्छा repeat spelling P E A T, repeat its nature, its nature, ठीक है, ये हो गया हमारा नॉन पीरियोडिक सिग्नल। ओके दोस्तों, चलो ये नॉन पीरियोडिक सिग्नल हो गया, periodic signal, non periodic signal. जैसे कि पीरियोडिक सिग्नल का एग्जांपल क्या है, ऐसे जो ऐसा होता था, ठीक है, देखो ये सर्टेन टाइम के बाद बाद जो है अपना मोशन को, अपना जो नेचर है उसको रिपीट कर रहा है, ये ऐसे दोहराते जाएगा, खुद को जो है दोहराते जाएगा। लेकिन अगर हम लोग बात करें यहाँ पे दूसरे सिग्नल, ठीक है, दूसरे सिग्नल कुछ इस तरह का सिग्नल, जस्ट लाइक ये, तो ये अपना नेचर जो है टाइम के साथ साथ बदल रहा है, ये अपना नेचर रिपीट नहीं कर रहा है, तो that is called non periodic signal, this is our periodic signal, ठीक है। ओके, इतना तो समझ में आ गया होगा दोस्तों, इतना समझ में आ गया है तो फिर चलो यहाँ से हम लोग एंड कर रहे हैं। आगे हम लोग नेक्स्ट क्लास में बात करने वाले हैं voltage source and current source के बारे में। वहाँ पे हम लोग एसी डीसी के बारे में सीखेंगे, एसी क्या है, अल्टरनेटिंग करंट, अल्टरनेटिंग वोल्टेज क्या है, एसी डीसी के बीच में डिफरेंस भी देखेंगे एंड, uh, उसके साथ साथ हम लोग depending and independent sources, देन उसके बाद डिपेंडेंट एंड प्रैक्टिकल या फिर इंडिपेंडेंट सोर्सेस ऑफ करंट, ये सभी चीज़ें जो है हम लोग देखने वाले हैं। एंड नेक्स्ट क्लास में हम लोग यूनिट वन को फिनिश कर देंगे, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना पढ़ाई जो है बराबर करते रहना एंड अपना तबीयत का ख्याल रखना। तो एग्ज़ाम बहुत नज़दीक है, दैट इज़ वाई थोड़ी सी भी लापरवाही बहुत महंगा पड़ सकता है, तो फिर थोड़ा सा सतर्क होकर रहिए एंड थोड़ा सा सावधान होकर रहिए। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Thank you very much.